तुदून तुदू इसी अवर नेक्स टॉपिक लाउप पेरिलेलो ग्राउप अफ वेक्टर तो इन दिस टॉपिक वी आर स्टुडिंग हाउटू एड वेक्टर्स ओके तो जैसे हमने ट्रेंगल लॉव में पढ़ा था ट्रेंगल लॉव में जैसे हम ट्रेंगल लॉव में जैसे वेक्टर के अडिशन करते थे हम मतलब दो वेक्टर्स को मिला के ट्रेंगल बना के ट्रेंगल लॉव यूज करते थे बट पैरलेलोग्राम वेक्टर में हमें देखना है कि पैरलेलोग्राम ओफ वेक्टर तो इसमें हम क्या करेंगे पैरलेलोग्राम बनाएंगे पैरलेलोग्राम मतलब ऐसा वाला ओके तो यहाँ पे देखो यह एक दूसरी मेथड है Another geometrical method of adding two vectors is called parallelogram law of vector तो एक method है वो है triangle law और यह है parallelogram तो क्या दिया है यहाँ पे If two vectors of the same type अगर दो vector है same type के originating from the same point मतलब एक ही जगह से वो निकल रहे है तो उनका जो tail है वो क्या है सेम है मतलब यह सपोज OA और OB तो इन दोनों का tail कौन सा है O origin तो A की origin से यह यहाँ जा रहा है और यह यहाँ जा रहा है तो ऐसे जो vectors होंगे उनको हम क्या कर सकते हैं law of parallelogram यूज करके उनका resultant vector निकाल सकते हैं अभी देखो यहाँ पे दिया है OA और OB यह दो vector लिये हमने तो इसका resultant vector बनाने के लिए हमने क्या किया OA को parallel एक line बनाई है जिसका नाम है BC और यह दोनों तो already vector थे मैं ऐसा arrow दिखा देती हूं मतलब यह दोनों तो already क्या थे vectors थे OA and OB तो उनका resultant vector निकालना था हमें मतलब पहले कैसा था यह सिर्फ ऐसा OA और यह OB यह ऐसा था पहले तो उसको हमें उसका resultant vector निकालने के लिए हमने क्या किया इसको एक इसको पारलल निकाली लाइन और एक इसको पारलल इसलिए इसको क्या बोदे parallelogram तो इसको parallel और इसको parallel से हमने क्या बनाया parallelogram बना दिया और उसका जो diagonal होगा यह क्या होगा resultant vector of two vectors तो यह हो जाएगा resultant vector of OB और OA का तो same यहाँ पे दिया है तो देखो क्या किया है इसको किस से denote किया है R vector से so R vector equal to P vector plus Q vector क्योंकि OA को किस से represent किया है P से और OB को Q से so R vector equal to P plus Q क्यों इन दोनों का क्या है वो addition है ना यह resultant है तो यहाँ पे यह diagram समझ गया इसके पात देखो in figure 2.7 यह जैसे मने बताया OA vector equal to P vector and vector OB equal to Q vector represent two vectors originating from point O inclined to each other at an angle theta तो देखो इनका जो angle है वो क्या है theta है theta मतलब क्या है 90 degree में we complete the parallelogram तो 90 degree में है तो इसलिए हम क्या कर सकते है इसको parallel में बना सकते है तो बना दिया तो parallelogram हमारा बन गया then according to this law the diagonal OC vector equal to R vector represents the resultant vector तो इसका जो law है उसके हिसाब से जो diagonal बनता है वो क्या दिखाता है resultant vector दिखाता है to find the magnitude of R vector तो हमें R vector का magnitude निकालना होगा तो क्या करना पड़ेगा हमें draw a perpendicular line तो क्या करेंगे हम perpendicular line draw करेंगे C से जो क्या पहुचेगी O A तक पहुचेगी मतलब यहां से इसको perpendicular डालना पड़ेगा और यह यहां पर क्या करना पड़ेगा हमें बढ़ाना पड़ेगा तो यह क्या हो जाएगा फिर एक triangle बन जाएगा तो triangle बन जाएगा मतलब तो triangle लो से भी हम इसको क्या कर सकते है निकाल सकते है तो हमने क्या किया इसको यह देखो यह C था तो इसको यहां से perpendicular डाला और इसको क्या किया यहां से थोड़ा बढ़ा दिया और इसको नाम दिया है D तो उसके बाद देखो जब extend हो गया हमारा यह यह जब extend हो गया उसके बाद क्या है इन right angle triangle तो यह OCD क्या हो गया 90 degree है यह 90 degree है तो यह भी क्या हो गया 90 degree तो यह 90 degree जो बन गया है तो उस पे हम क्या कर सकते है इन right angle triangle OCD OCD यह right angle triangle बन गए हमारा पूरा तो उस पर हम क्या करेंगे pythagoras का theorem apply करेंगे तो pythagoras का theorem क्या बोलता है hypotenuse का square equal to क्या होता है दोन adjacent side का square और उसकी addition so oc square तो यह जो oc square है वो equal to क्या हो जाएगा यह od का square plus cd का square तो यह od square plus cd लिखो नहीं तो dc लिखो तो यह हो गया square तो अब ही देखो यह जो od है तो od में क्या हो रहा है दो पार्ट बन रहे एक तो oa और ad यह दो पार्ट है ना तो oa plus ad हापे link केंगे हम od equal to तो यह क्या हो जाएगा oa plus ad bracket square plus cd square तो उसके बाद यह क्या जाएगा अगर a plus b bracket square का फॉर्मूला पता होगा तो क्या होता है a square plus 2ab plus b square और यह cd square क्या जाएगा as it is तो यह हमारा हो गया oc square जैसे यहापे दिया है देखो यहाँ गया हमारा oc square equal to oa square okay in the right angle triangle adc तब देखो यहापे adc का बाद right angle triangle में adc एक छोटा वाला triangle बरना है ना उसकी बात हो रही है ad square उसपे भी क्या करना है by application of pythagoras theorem तो pythagoras theorem यहाँ पे भी उसकर सकते है क्योंकि यह पूरा right angle triangle है उसमें भी यह जो angle है वो भी क्या है right angle triangle क्योंकि यह भी 90 degree और यह पूरा भी क्या था 90 degree था तो इसपे अगर pythagoras apply किया तो इसका hypotenuse क्या आता है ac square so ac square equal to ad square plus dc square देखो ad square plus dc square तो उसका भी हम expansion करेंगे तो oc square equal to तो अभी हमें क्या करना है यह जो ad square plus dc square equal to ac square है वो यहाँ पे put down करना है तो यह इसके जगा पे हमें क्या डालेंगे ac square तो यह क्या हो जाएगा फिर देखो oa square plus 2 oa into ad plus ad square plus c square के जगा पे क्या डाला है ac square also oa vector equal to to oa vector equal to क्या आप दिखाया है यहाँ पे हमने p दिखाया है और ac equal to क्या दिखाया है ob क्यूंकि यह दोनों क्या है एक दिसने को parallel है तो ac equal to ob equal to क्या है q vector अगर parallelogram है तो उसकी जो parallel side है वो क्या होगी same होगी इसका अगर q vector है तो यह भी होगा q vector यह p है तो यह भी क्या होगा p vector तो यहाँ पे सब जगा पे क्या लिखाया है हमने cos theta equal to क्या है cos theta equal to ad plus ac तो cos theta कौन सा यहाँ पे तो cos theta यहाँ पे यह वाला एंगल तो cos theta equal to ad ad upon ac तो यह क्या हो गया cos theta equal to lower adjacent upon upper adjacent ऐसे बोलो नहीं तो फिर यह जो एंगल है इसके सामने की जो लाइन है वो क्या है opposite upon hypotenuse तो cos theta equal to ad divide by ac यह क्या है cos theta cos theta equal to ad divide by ac ok so ad equal to ad equal to ac cos theta हमने यह जो लिखा है cos theta equal to ad divide by ac तो ac को इधर कर लिया तो क्या हो जाएगा यह multiply हो जाएगा ok और equal to क्या लिख सकते हम q cos theta क्योंकि ac का जो vector है वो क्या है q vector तो इसलिए हमने इसको लिले यह q cos theta अभी यह जो है यह जो value है वो हमें किस में डालनी है 2.7 वाले equation में डालनी है तो वो क्या जाएगा oc square oc square किस से represent कर रहे है r square equal to oa मतलब क्या है p square तो p square प्लस q 2 oa 2 क्या है 2 oa क्या है हमारा p उसके बाद क्या है a d क्या है a d है q ok so 2 p q cos theta यह जो a d निकाला हमने a d क्या है q cos theta और यह q square क्या है a c square a c square क्या है q ok तो वही value put down किया आप ठीक से पढ़ोगे तो समझ में आ जाएगा तो value put down कर दी अभी इसका square root हमें square निकालना था तो यह under आ जाएगे square root के under ok square root के under आ गई तो क्या हो गया है equation gives us the magnitude of resultant vector r vector तो यह जो हमारा equation निकला है तो वो क्या दिखाता है resultant vector जो निकला है oc vector तो वो oc का यह क्या है magnitude है जैसे हम magnitude क्या होती numbers में होती है तो numbers में जब हमें magnitude निकालना होगा किस resultant vector का तो हमें यह वाला equation use करना है तो इसको box कर सकते हो आप box कर लेना ok उसके बाद देखो to find अभी हमारा यह तो निकल गया magnitude तो निकल गया हमें अभी क्या निकलना है direction to find the direction of the resultant vector r vector we will have to find the angle alpha made by r vector with p vector तो देखो यहाँ पे जो angle alpha बन रहा है तो angle जो alpha बन रहा है r vector और p vector यह r vector और p vector की बीच में यह जो angle alpha है तो वो हमें क्या करना है find out करना है direction निकालने के लिए ओके तो देखो int angle odc तो वापस से odc यह जो angle है उसमें tan alpha tan alpha कौन सा है यह वाला so tan alpha equal to क्या है dc divided by od मतलब यह वापस से कौन सा आ गया tan alpha equal to opposite upon hypotenuse तो alpha के opposite क्या है dc और adjacent में क्या है od तो tan alpha equal to लिख लिख लिए हमने dc divided by od so dc divided by अभी od का क्या हो जाएगा दो पार्ट में divided हो जाएगा oa plus ad ओके तो यहापे लिख लिख लिए oa plus ad from the figure sin theta equal to अभी यह जो sin theta है sin theta equal to dc divided by ac तो यह क्या हो जाएगा वापस opposite upon hypotenuse तो sin theta equal to dc divided by ac sorry dc divided by ac यह वाला okey तो opposite upon hypotenuse okey तो वापस से dc का value निकालना है तो dc equal to क्या कर लिए हमने यह ac multiply में चला गया तो ac sin theta और ac क्या है हमारे पास q है तो q sin theta आ गया also ad equal to ac equal to ad equal to क्या था यहापे देखो ac cos theta तो यह क्या गया q cos theta तो dc और ad हमें मिल गया and oa vector क्या है oa मतलब क्या है यहापे p vector है तो यह सब value हमें क्या करनी है 2.9 के equation में डालनी है तो tan alpha equal to dc क्या मिल गया है हमें ac sin theta वो क्या है q sin theta तो यहापे डालेंगी q sin theta divide by oa क्या मिला है p plus ad क्या मिला है हमें ad मिला है q cos theta so alpha equal to tan inverse of अगर यह tan इदर जाएगा तो यह क्या हो जाएगा इसका inverse tan inverse of q sin theta divide by p plus q cos theta तो यहापे जो equation number 2.10 यह जो दिया है तो वो हमें मिल गया the direction of the resultant vector r vector तो इसको हम दिखा के alpha equal to tan inverse जो है तो वो क्या दिखाएगा हमे direction of the resultant vector r vector if beta is the angle between r vector and q vector it can be similarly divide that beta equal to tan inverse of p sin theta upon q plus p cos theta तो अगर यहापे alpha angle था तो यह क्या आया q sin theta divided by p plus q cos theta और अगर यहापे beta angle आता तो beta angle क्या होता यहापे q के जगा पे p और p के जगा पे q आ जाता और यह q के जगा पे p तो देखो यह equation ऐसे बनता तो हमें जब भी parallelogram law of vector addition पूछेंगे तो हम यह वाला equation बताएंगे कि यह जो equation बन रहा है तो उसका जो magnitude निकालना होगा तब हम यह वाला formula यह करेंगे और जब direction पूछा जाएगा तब alpha equal to tan inverse नहीं तो beta equal to tan inverse यह वाला पूछेंगे तो यहां पे क्या दिया है कि water क्या कर रहा है flow in a stream stream मतलब नदी में जो पानी बहता है या फिर stream मतलब यह भी continuous जो flow होते रहता है तो वो आप ले ले सकते हो river में से जो water continuously flow करता है उसे बोलते stream ओके तो water stream में से बहर रहा है with velocity 5 km per hour 5 km per hour इतनी velocity है उसकी और in an easterly direction तो वो क्या कर रहा है east में मतलब पूर्वदिशा में flow कर रहा है relative to the shore relative to the shore मतलब किनारे के साथ साथ तो देखो speed of a boat is relative to still water is 20 km per hour तो यहाँ पे boat का जो speed है वो किसके जैसा है speed of a boat is relative to still water still water मतलब जो शांत पानी रहता है उसे बोलते है still water is 20 km per hour मतलब boat की जो velocity है वो कितनी है 20 km per hour है if the boat enters the stream heading north अगर क्या किया boat ने जो stream के head है north के side में अभी east में अगर वो बह रही है तो वो क्या करना चारिए नौर्थ के तरफ अगर जाना चारिए with what velocity will be the boat actually travel तो boat कौन से velocity के साथ travel करेगी क्योंकि boat का जो speed बताया था तो वो क्या था जब यहां पे देखो यह flow हो रहा है continuous अगर flow हो रहा है सपोज continuous flow हो रहा है तब boat की velocity कितनी है steel water मतलब stream में flow हो रहा है तो वो क्या हो गया 20 km per hour के speed से वो जा रही है लेकिन suddenly अगर ऐसे जाते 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 उसको क्या करना है यहां से directly इधर मुनना है इधर मुनना है मतलब उसका जो velocity होगा वो कुछ change होगा क्योंकि यहां तक तो steel water था देकिन यहां से क्या हो जाएगा opposite direction में जाने लगेगा तो उस वोट का speed क्या हो जाएगा obviously change होगा तो उसकी velocity हमें निकालनी है तो फॉस्त देखो the resultant vector r vector of the boat can be obtained by adding the two velocities using triangle oab shown in the figure magnitude of the resultant velocity is calculated calculated as follows तो देखो हमने जो parallelogram का जो law देखा था उसमें हमने resultant vector निकालने का formula देखा था और वो क्या था देखो वो था r equal to under root of p square plus q square plus 2p q cos theta ओके तो यहां पे देखो हमारे पास velocity कौन सी कौन सी है वोस तो वो हम देखेंगे ओके तो पहले तो हमने क्या किया ये o o to a एक तो पहले triangle बनाया triangle law यूज करने के लिए ओके तो triangle law यूज करने के लिए क्या किया है हमने o a 20 km per hour मतलब यह क्या है बोट का जो बोट क्या कर रहा था stream velocity के साथ ओके यहां पे क्या जिया है east दिखाया है ओके तो यहां पे क्या है east यहां पे है यहां पे north दिखाया है यहां से बोट कर रही है और उससे क्या किया है उसने देखो 5 km per hour किसका flow बोल रहा है water का flow तो यहां से यहां बह रहा है यह जो नाव है और यहां पे इसका flow कितना है 5 km per hour जो water का है water is flowing in a stream ओके तो देखो यहां पे क्या है water क्या कर रहा था water is flowing within a stream with velocity 5 km per hour in an easterly direction तो क्या कर रहा है water तो क्या कर रहा है इधर east के direction में बहरा है with a storm यहाँ पर suppose यह ऐसी नदी है तो यहाँ पर इसका क्या यह किनारा है तो इस किनारे से यह water क्या कर रहा है यह east direction में क्या कर रहा है flow कर रहा है और जो नाव है वो क्या कर रही है यहाँ से OA speed of boat is speed of boat क्या है यहाँ पर 20 km per hour है अगर इस boat को east यह shore जे है तो वो shore के head तक जाना है अब यह नाव ऐसे जाने वाली थी अब इसको क्या करना है इसके head तक जाना है नदी के इस टोक पर जाने का है तो उसके लिए उसका velocity क्या होगा यहाँ पर 20 km per hour था तो यहाँ पर जाने के लिए उसको क्या करना पड़ेगा velocity change करना पड़ेगा तो वो कैसे निकलेगा तो हमारे पास क्या है एक तो water क्या कर रहा है इस direction में flow कर रहा है और second जो है boat क्या है इस direction में flow करेगी तो इन दोनों को joint करके आपको resultant vector तो मिल जाएगा वैसे यहाँ पर किया है OA और AB इन दोनों को मिलाओगे तो आपको resultant vector मिल जाएगा तो उसको किसे टोनेट करते हैं आज से यह हम triangle law में बड़े हैं तो देखो और यहाँ पर जो angle बना है वो क्या है alpha क्योंकि alpha angle क्यों बन रहा है यहाँ पर पहले तो यह stream water का flow था और यहाँ पर यह now वापस change करके क्या कर रहे है northern direction में जा रहे थी तो इन दोनों के बीच का जो angle बना है वो बना है alpha ओके तो देखो अभी resultant vector निकालना है तो r equal to under root of 20 square plus 5 square तो under root of क्या हर जगा 425 तो under root of 425 कितना आया है 20.61 km per hour अभी देखो यह तो निकल गया इसका magnitude magnitude तो निकल गया अभी क्या करना है वह direction बताना है तो अभी direction के लिए क्या करेंगे यह जो alpha है तो इसको क्या बोलते हैं tan alpha तो यहाँ पर क्या करने का tan inverse tan inverse of 5 by 20 तो 5 by 20 कैसे लिए है हमने यह 5 divided by 20 तो 5 by 20 क्या आ गया tan inverse equal to 0.25 तो tan inverse 0.25 हम देखेंगे तो वह क्या आएगा 14 degree 4 minute तो इसका जो tan inverse हमने देखा है तो वह कैसे देखा है हम lock table में lock table यूज करेंगे इसके लिए तो tan inverse of 0.25 हमें देखना है तो यहाँ पर क्या करने का यह जो natural tangent का page है वो निकालेंगे और उसमें क्या करेंगे 0.25 0.25 हमें देखना है तो यहाँ पर जो point वाले दिख रहे है यह point वाले क्या है जीरो में यह इसको क्या बोल रहे है 0 degree और यहाँ पर क्या है minutes है यह degree है यह वाले degree है और यहाँ पर क्या है minutes है तो यहाँ पर 0.25 देखने का है अभी 0.14, 15, 17 24 0.24 है और उसके बाद क्या है 0.26 तो हमें क्या चाहिए 0.25 चाहिए तो हम क्या करेंगे इसे consider करेंगे 0.24, 93 अब इसके अंदर कितना add करेंगे तब क्या हो जाएगा 25 होगा 0.25 तो उसके लिए हम यहाँ पर mean difference के column में आएगे तो वहाँ से उसका अभी तेको 6 add करेंगे तो कितना हो जाएगा नहीं होगा पूरा 25 नहीं होगा और 12 add करेंगे तो 93 प्लस 12 करेंगे तो वहाँ जाएगा 25 0 5 ओके 25 0 5 तो हम लेंगे 2493 14 देखो किस में आया डिगरे में ओके 0.25 तैन इन्वर्स एक ना है ना 0.25 तो हमने 0.25 यह ढूंडा 2493 तो 2493 यहाँ पर लिख लेंगे 2493 प्लस उसका 4 में कितना है यह 4 है ना 4 मिनिट वह कितना है 12 है तो प्लस 12 करेंगे तो यह कितना आजाएगा 5 25 05 बत्तब यह क्या आगया और हमारा 0 पॉइंट क्योंकि यह 0 पॉइंट हा ना 0.25 तो यह मिल गया तो अभी इसका यह यह किस रो में आपको दिख रहा है यह तो यह है 14 डिगरी के ओके तो यहाँ पे लो गया 14 डिगरी और यह कौन से कॉलम मिला आपको 4 के ना 12 लिया है तो 4 के कॉलम से तो 14 डिगरी 4 मिनिट ऐसा हम यहाँ पे लिखेंगे तो इसलिए यहाँ पे आ गया 14 डिगरी 4 मिनिट तो आपने देखा magnitude निकालने के लिए हमने क्या लिया है अंडरूट ओफ यह दोनों का addition किया और inverse निकालने के लिए 10 inverse का formula इसकिया है ओके नेक्स देखो नेक्स टाइम resolution of vectors the resolution of vectors में क्या है वो दिखते है a vector can be written as a sum of 2 or more vectors along certain fixed directions तो vector जो होते है वो हम अलग-अलग form में ने तो sum of 2 or more vectors 2 और 3 vectors और उससे ज़्यादा होंगे तो उनके vectors को हम combine करके मतलब sum करके भी लिखते है तो यह वेक्टर वेक्टर can be written as तो यह वेक्टर जो है वो हम ऐसे ले सकते हैं V1 alpha 1 cap plus V2 beta cap plus V3 gamma cap तो यहाँ पे जो A cap alpha cap, beta cap और gamma cap होंगे वो क्या होंगे unit vectors होंगे along chosen direction तो suppose alpha हो गया x direction के लिए और beta हो गया y के लिए और gamma हो गया z direction के लिए तो यह क्या हो जाएगे इसके unit vector हो जाएंगे V1, V2 and V3 are known as component of V vector तो यह V1, V2 क्या है component है और यह क्या है unit vectors है तो जैसे आप देखोगे suppose यहाँ पे मैंने दिखाया है यह x से suppose यह है y और यह क्या है z और इसको z direction में अभी यह V1 है यह V2 और यह क्या है V3 तो यह V1, V2, V3 क्या हो गये components of V vector मतलब velocity के क्या हो गये यह components है और यहाँ पे alpha alpha क्या है alpha cap यह हो गया V1 का unit vector यहाँ पे लिखा beta cap तो यह हो गया V2 का unit vector और यहाँ पे लिखा suppose gamma cap तो यह हो गया V3 का unit vector तो यह क्या है अलग अलग direction के लिए हम यूज करते हैं उसको ही क्या बोलते है resolution of vectors बोलते है the components can be found direction at any required angles but if these components are found along the directions which are mutually perpendicular they are called rectangular components तो देखो यह components अगर एक दूसरे को क्या करेंगे mutually perpendicular दिखाएंगे जैसे यहाँ पर x है y है यह दोनों क्या एक दूसरे को perpendicular दिखाएंगे तो उसको क्या बोलेंगे अब rectangular components बोलेंगे ओके तो देखो let us see how to find rectangular components in two dimensions तो अभी rectangular components हम कैसे दिखाते हैं तो वो हमें देखना है तो पहले करेंगे consider a vector r vector तो यहाँ पर जो r vector दिया है यहाँ पर तो वो हमें consider करना है तो r vector क्या है oc vector ok r vector equal to oc originating from the origin of a rectangular coordinate system as shown in figure two pointed तो यहाँ पर देखो origin क्या है यहाँ पर o से क्योंकि यही से क्या हो रहा है x में भी जा रहा है और y में भी जा रहा है तो यहाँ से ही क्या निकला है r vector निकला है oc ok drop perpendicular from c that meet the axis at a and y axis at b तो अभी देखो यहाँ पर क्या किया पहले सिर्फ एक component लिया है ok मतलब पहले क्या था 2 x और y थे ok यह x था और यह y था तो यहाँ से एक component गया था जो था oc r vector ok तो अभी इसको हम क्या करेंगे rectangular form में आने के लिए इसको यहाँ से एक perpendicular डाला जिसको नाम दिया a और यहाँ से perpendicular डाला उसको नाम दिया b ok o a vector equal to r x तो जैसे मैंने बोला अलग-अलग direction में अलग-अलग component होते है तो इसको क्या बोलेंगे r x vector तो यह r क्या होगे इसका component और x क्या होगे यह r x बोले तो x क्या हो जाता है unit vector ok तो यह हो गया r x और ob vector equal to r y तो यह जो ob है उसको बोलेंगे हम r y ok अभी यहाँ पे आप symbol नहीं दिखाऊगे तो भी चलेगा क्योंकि यहाँ पे क्या direction दिखाऊगे होती है नहीं दिखाऊगे तो भी चलता है ok r x and r y being the components of oc vector तो यह जो r x और r y यह किसके component है oc vector के components है along the x and y axis क्योंकि oc क्या था पहले main component था ok यह जो main था oc vector तो उससे ही हमने क्या किया perpendicular डालके x और y axis पे बनाए है तो यह r x और r y किसके component हो गए oc के ok then by the law of parallelogram of vectors तो अभी parallelogram of vector हमें use करना है तो वहाँ पे क्या करेंगे क्या होता है दो vectors के addition करते हैं ok so r vector equal to r x plus r y यह जो r vector है यह r vector किसके बराबर है r x plus r y के so r x vector plus r y vector और देखो अब यहाँ पे i cap और j cap क्यों है क्योंकि x का component क्या हो जाएगा x का unit vector क्या आएगा i cap और y का unit vector क्या आएगा j cap ok so यह हो जाएगा r i cap r x i cap plus r y j cap ok where i and j are unit vectors along the x and y axis so x में रहेगा तो i y में रहेगा तो j और z में रहेगा तो k ऐसे यूज करते है x के z के लिए क्या करते है k यूज करते है and r x and r y are the magnitude of the two components of r vector तो यहाँ पे r x और r y क्या दिया याँपे components of magnitude of two components तो यह दो components के क्या ही है magnitude है है let theta be the angle made by r vector with the x axis ओके तो यहाँ पे जो angle बन रहा है यहाँ यह theta तो यह theta क्या है r vector के वज़े से बन रहा है ओके theta be the angle made by r vector with the x axis तो यह जो r vector है और यह x axis इसके बीच में जो angle बन रहा है वो cos theta तो इस cos theta को हमें निकालना है तो इसका formula पता है cos theta equal to क्या होता है adjacent upon hypotenuse adjacent side upon hypotenuse तो cos theta equal to तो adjacent side क्या है यह है rx rx के adjacent and hypotenuse क्या है r vector यह triangle consider किया है न तो adjacent side यह theta angle इसके adjacent side क्या है rx और hypotenuse क्या है r vector so cos theta equal to rx divided by r so rx निकालना है तो यह r cos theta यहाँ पर चला जाएगा और वैसे ही sin theta लेना होगा तो sin theta equal to क्या है r y upon r तो sin theta यहाँ पर अगर angle आएगा यह वाला angle ओके तो यह वाला angle अगर आप consider करोगे तो यहाँ पर भी क्या आएगा adjacent upon hypotenuse इस angle के लिए क्योंकि यह किसके बीच में बनाए oc और yx इसके बीच में तो यह वाला angle sin theta तो r y upon r यह बन गए आपका r y equal to r sin theta तो cos theta और sin theta यह निकल गए हमारा r x और r y की value निकल गए अब हम addition करेंगे क्योंकि हमें resultant vector का formula यूज करके वो निकालना है तो यहाँ पर हम क्या करेंगे squaring and adding equations 2.14 and 2.15 तो यह दोनों को हम क्या करेंगे square करेंगे और add करेंगे अब दिखो इसको कैसे r करेंगे add करेंगे यह वाली term और यह वाली term इसको पहले square करके add कर देंगे so r square cos square theta plus r square sin square theta अब यह equal to में क्या है rx और ry तो rx square plus क्या हो जाएगा ry square ओके तो फिर देखो r square equal to अब यह cos square theta plus sin square theta क्या हो है 1 यह r square common निकालोगे और यह आपे लिखोगे cos square theta plus sin square theta equal to rx square plus ry square तो यह इसकी value तो हो जाएगी 1 तो बचेगा क्या सिर r square equal to rx square plus ry square और r equal to इसको क्या डाल दोगे आप under root में तो rx plus ry तो यह क्या मिल गया हमें magnitude मिल गयी magnitude of r vector इसके बाद क्या करेंगे तेकिंगे direction कैसे निकालना है तो direction के लिए formula है tan theta equal to ry by rx तो देखो tan theta equal to क्या किया है ry by rx तो ry by rx लिया तो theta निकालना है theta equal to tan inverse of ry by rx ओके सिमिलरली तो अभी देखो यहाँ पे ry और rx यह ऐसा formula निकालके आप direction निकाल सकते हो ओके theta angle निकाल सकते हो इस रx, ry and rz are the rectangular components of r vector along the x, y and z axis of the rectangular cartesian coordinate system in three dimensions in three dimensions then r vector equal to तो देखो अगर rx, ry और rz यह क्या होते rectangular components होते r vector के rectangular मतलब z के direction में भी होगा जैसे मैंने आपको यह वाला बना के लिखाया तो इसके अगर यहाँ पे भी होता z में यह होता फिर ऐसे rectangular में आ जाता तो फिर क्या होता तो फिर हम क्या लिख सकते थे वहाँ पे r vector equal to rx vector plus ry plus rz तो rx का component क्या आ जाते rx i cap plus ry j cap plus rz k cap k cap किस के लिए z direction के लिए ओके और magnitude of r vector कैसे लेते फिर under root of r square plus ry square plus rz square तो तीनो direction में होता x, y and z में तो आप लेते तीनो components if two vectors are equal it means that their corresponding components are also equal and vice versa तो देखो हमने क्या दिखा हैं कि अगर two vectors क्या होगे equal होगे दो vector अगर एक जैसे है it means that their corresponding components are also equal तो vector अगर equal होगे तो उसके components जो होगे वो भी क्या होगे equal होगे और vice versa नई तो फिर components अगर equal होगे तो vector भी क्या होगे equal होगे तो देखो if a vector equal to b vector अगर a vector की value और b vector की value same है that is if अभी देखो a vector है तो उसके अंदर के आएंगे उसके component आएंगे तो component कौन से AXI cap plus AYJ cap plus AZK cap तो वो भी क्या होंगे B vector के component से equal BK क्या होंगे BXI cap plus BYJ cap plus BZ BZK cap ओके then AX equal to क्या जगए फिर देखो यह AX equal to BX आएगा AY equal to BY और AZ equal to BZ ओके तो AX equal to BX AY equal to BY AZ equal to BZ तो अगर दो vector अगर equal है तो उनके components भी क्या होंगे equal होंगे ओके next example देखो find a unit vector in 3 direction of the vector 3 I cap plus 4 J cap तो हम यह क्या निकालना है यहापे unit vector निकालना है in the direction of the vector तो पहले तो हम लिखेंगे हमारे पास vector कौन सा है तो vector है हमारे पास V वो क्या है B vector equal to हम लिखेंगे 3 I cap plus 4 J cap अभी इसका क्या निकालना है हमें unit vector निकालना है in the direction of the vector इस vector के along direction में unit vector निकालना है तो पहले तो हम क्या करेंगे इसका magnitude निकालेंगे so V vector equal to magnitude के के लिए क्या लिखते हैं mod of V vector equal to under root of अभी दो क्या है दो components है तो हम लिएंगे 3 square plus 4 square तो यह क्या जाएगा 25 तो equal to इसका under root क्या हो गया 5 तो वैसे ही अभी क्या निकल गया यह हमारा magnitude निकल गया हम क्या करेंगे अब direction निकालना है तो हम इसको क्या करेंगे V vector equal to alpha cap mod of V vector मतलब यहाँ पर जो alpha cap होगा यह क्या है unit vector होगा unit vector along V vector क्योंकि इसके along में हमें क्या करना है direction निकालने है न उसकी unit vector की तो unit vector हमने alpha मांगा है माना है तो alpha cap equal to क्या लेंगे हम V vector divided by mod of V vector अभी आप यहाँ पर ध्यान में रोको unit vector निकालने के टाइम पर हम क्या कर रहे है V vector जो vector दिया है V vector upon mod of V vector यह आपको math में भी यूज़ करना है तो यह ध्यान से ओके so alpha cap equal to V vector divided by mod of V vector so V vector हमारा क्या है तो वो है हमारा तो वो जो हमारा example में दिया है वो 3 क्योंकि यह क्या है 3 हम लेंगे यहापे 3 और 4 है न तो हम क्या करेंगे 2 है हमारे पास तो V vector equal to 3 I और 4 J है तो हम क्या करेंगे 3 और mod of V vector क्या है 5 तो 3 by 5 I cap plus 4 by 5 क्योंकि 4 क्या है V vector और 5 क्या है mod of V vector तो 4 by 5 to J क्या है तो यह क्या आ गया इसका unit vector का unit vector हमें मिल गया है इसको इतना ही रखना है तो हमने कैसे क्या है पहले तो हमने magnitude निकाला तो magnitude के बाद क्या निकाला unit vector unit vector का simple है आप V vector divide by mod of V vector करोगे mod of V vector का जो value आएगा उससे divide कर दोगे अभी यह 2 थे इसलिए हमने क्या किया है 3 by 5 plus 4 by 5 J कैप अगर आगे भी कुछ होगा 2 K कैप होगा तो हम क्या करते है plus 2 by 5 K कैप तो यह हमारा यह example एक होगया second example देखते है give a given A vector equal to I cap plus 2 J cap and B cap equal to 2 I cap plus J cap what are the magnitudes of the two vectors are these two vectors equal तो अभी क्या किया है इन्होंने बोला है कि यह दोनों vectors क्या है उनकी magnitude निकालेंगे अभी इन दोनों की magnitude निकालेंगे और हम बोलेंगे कि यह दोनों equal है क्या नहीं है तो अभी देखो magnitude निकालने के लिए तो हम क्या करते है mod of A vector लिया under root of यह I का component क्या है 1 plus यह क्या है J का क्या है 2 दिया हुआ है इसलिए 2 लिया है जिसका कुछ नहीं होता उसका 1 लेने का तो यहापे तो हमने देए 1 plus 2 square equal to under root of 5 और B vector equal to क्या है under root of यह 2 और J का क्या है 1 तो 2 plus 1 क्या होगे under root of 5 अभी देखो यह दोनों का magnitude अगर सेम है अगर यह under root of 5 अगर यह under root of 5 आ रहा है लेकिन इनके क्या बोले है अगर दो vector same होंगे तो vector same होंगे तो उनके component भी क्या होंगे सेम मतलब जैसे कि यहाँ पर देखा हमने AX equal to BX AY equal to BY और AZ equal to BZ आना चाहिए तो यहाँ पर देखो AX equal to AY है क्या BY है क्या sorry AX equal to BY मतलब यह वाला term और यह वाला term equal है क्या नहीं क्योंकि यहाँ पर क्या है I और यहाँ पर क्या है 2I यहाँ पर क्या है 2J और यहाँ पर क्या है J तो यह equal है क्या नहीं है तो देखो the magnitudes of A vector and B vector are equal however their corresponding components are not equal क्योंकि AX equal to BX अगर ऐसा होता अगर यहाँ पर 2I होता यहाँ पर 2I होता यहाँ पर J होता और यहाँ पर J होता तो क्या होते इक्वल होते देकिन यहाँ पर क्या है इनके components अलग-अलग है तो इसलिए यह equal vector नहीं है ओके next topic आम next lecture में पढ़ेंगे तो यह आप solve करके देखो examples और कुछ क्यूरी होगी तो मुझे message के दुरू पूश सकते हो